हेलो फ्रेंट, SMT चैनल में आपका दिल से स्वागत करता हूँ फ्रेंट्स इस वीडियो में हम लोग और एक IPO के बारे में बात करेंगे आपको अगर जो मांटो IPO में एलोट में नहीं मिला या फिर आपका happiest mind या फिर जो भी आपका पिछले वाले जो IPO था उसमें अगर आपको आपने apply किया था बड़ आपको अलोट में नहीं मिला तो बिलकुल आप निराश मत होए और भी IPO बाजार में है, market में है काफी सस्ता वाला और एक बहतरी ना IPO अभी open है आप यहाँ पे investment कर सकते हो, apply कर सकते है तो यह IPO को बारे में हम लोग आज जानेंगे तो वीडियो को ज़रूर इन तक देखिएगा और अगर first time चैनल में विजिट कर रहे हो तो चैनल को ज़रूर subscribe करके जाना आपको ऐसी informative वीडियो हर रोज notification में मिलता रहेगा तो चैनल यह शुरू करते है फ्रिंस दो IPO अभी हमारे HFC Securities अप्लिकीशन पर आपको दिखाए देगा एक है REX, PIPES & Cable Limited इसका जो इसू प्राइस है 26 रुपिस only यहां पर देख सकते हो 26 रुपिस का एक एक जो शेयर का प्राइस है 26 रुपिस बाट आपको लेना पड़ेगा 4000 शेयर्स मतलब यह थोरा सा ज्यादा quantity का आपको शेयर्स लेना पड़ेगा ठीक है तो मतलब हो गए आपका 26, 26, आपको 2,600 एन देन उसको आप अगर 4 तैंट्स करेंगे तो आपको आप सोचे होहां पर कितना होता है करीब 14,000 कद आपको investment minimum यहाँ पर करना पड़ेगा ठीक है तो यहाँ पर आप लोग सोच सकते हो कि इतना छोटा प्राइस का एक स्टॉक्स है रेक्स पाइप्स और केबल्स पर कुमपनी एक प्रोमिशिंग कुमपनी है यहाँ पर पाइप्स और केबल्स का manufacturing होता है और यह ज पर डबल पैसा मिलने का chances है but as usual IPO मिलना इतना असन नहीं है एक्चुली मेंली लोटरी बेस्ट सेलेक्शन होता है यहाँ पर आप अगर जो काट आप प्राइस एंड फर्स कम फर्स अप जैसे पहले-पहले आप अप्लाई करते हो एंड जब एप्लाई के टाइम आप ठीक ठ पर शेयर है रेक्स पाइप अन केबल्स लिमिटेट का और इसका जो स्टार्ट डेट है 28 जुलाई यानि स्टार्ट हो चुका है ओपें हो चुका है आप यहाँ पर जाके एपलाईस में कर सकते हो क्विक एपलाई और एपलाई दोनों में से ठीक है और इसका जो एंड में 28 जुलाई से 2 अगस्तक और इसका जो लॉट साइज है आप देख सकते है 4000 का लॉट साइज और एक एक इस्यू प्राइज है 26 रुपेज तो इसमें आप जरूर अपलाई कीजिए आपको अगर नहीं मिला आपको हो सकता है इस आपको में आपको अलर्मिन मिल जाए ठीक इस इस दा ओनली आइ तिंग इस बेस्ट तिंग एंड हम सबको इसका फायदा उठाना चाहिए ठीक है तो आई प्यो में जब आप बाई करते हो यह इस्यू प्राइज है इनिशल पाप्लिक अफर में कोई ब्रोकरेज इसमें चार्च नहीं कर सकता ठीक है तो इस टेप सी म आपको जिरो पैसा लगेगा अपलाई करने में और अगर आपको कुछ एलोर्टमेंट हुआ भी आपको कोई पैसा नहीं देना पड़ेगा ठीक हो फ्री है सिप आपका जो शेर का पैसा है उही आपको पे करना है हाँ आप अगर जब बेचोगे सेल करोगे आप लोग जब तो शेर मिल जाता है अलोर्टमेंट फिर आप उसको जब सेल करोगे तब लेकिन आपको बोकरे चार्जेस देना पड़ेगा जो सेंपल बोकरे चार्जेस है उसी हिसाब से तो ज़रूर अपलाई कीजिएगा रेक्स पाइप संद केबल्स लिमिटेड 26 रूपिस करके एक ए और एक यहां पर आप देख सकते हैं और एक IPO ओपन है Network People Services Technology Limited का ठीक है टेक्नोलोजी वाला एक शेर है और इसमें भी 28 जूलाई से ओपन होके 2nd आगस्त तक ओपन है इसका भी प्राइस ठीक है ज्यादा प्राइस नहीं है 76 रूपिस टो 80 रूपिस तो आपको cut-off प्राइस डालना है 80 रूपिस का सोधार आपका जो चांसस है वो IPO में मिलने का बर जाए चांसस ठीक आप जबी जो सबसे हाई प्राइस रहता है माली 76 टो 80 तो आप 80 में cut-off प्राइस डालना पड़ेगा आपको सोधार आपका चांसस बर जाए और 28 जूलाई से 2nd आगस्ता इसका टा करीब आपको 12,000-13,000 का निवेश आपको करना पड़ेगा ठीक है इसमें यहां पर भी 14,000 यहां पर 14,000-15,000 पकर के चलिए आपको मिनिमाम इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा ठीक है तो बोथ IPO Network People Services Technology Limited and Rex Pipes and Cables Limited IPO का प्राइस बहुत ही सस्ता है जैसे बहुत महंगा IPO हम लो इन्मार्क तो जो माटो एक था सस्ता वाला 76 रुपिस अच्छा था वो बाट इतना खड़ीदारी हुआ पर इतना अपलाई किया लोगों को नहीं मिला बहुत लोगों को तो यहां पर जाए प्लेक्स पाइपस and Cables Limited बहुत ही चीप प्राइस में आपको IPO मिलने वाला है कु इसमें कोई बगी बोकर्यच नहीं लगताह है और आपको लिस्टिंग डे में आप पेश सकते हो उसको बेच के प्रोफिट बुकिंग कर सकते हो और आप चाहो तो इसको लॉंग टर्म के लिए भी होल कर सकते हो बाट अगर आपको अच्छा खासा लिस्टिंग में प्राइज मिलता है तो बेच के आप प्रोफिट बुकिं थांक यू